Welcome to Surya tutorials. तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग जो है क्लास 10th के मैथ्स के फर्स्ट चैप्टर जो कि हमारा रियल नंबर है उसमें Ncert की एक्सरसाइज 1.1 के क्वेश्चन नंबर 3 को डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स, अपने लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 2 को पढ़ लिया था। तो क्वेश्चन नंबर 3 में क्या बोल रहा है students, an army contingent of 616 members is to march behind an army band of 32 members in a parade. तो स्टूडेंट्स, हमारी एक आर्मी की टुकड़ी है जिसमें 616 मेंबर्स हैं। तो कंटीजेंट का मतलब होता है स्टूडेंट्स टुकड़ी, ठीक है। तो हमारी एक आर्मी की टुकड़ी है जिसमें 616 मेंबर हैं और इसको क्या करना है, इसको मार्च करना है 32 मेंबर्स में, ठीक है। और ये क्या है, हमारे आर्मी बैंड के मेंबर्स हैं। अब आगे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है students, the two groups are to march in the same number of columns, what is the maximum number of columns in which they march. अब ये जो दो ग्रुप है स्टूडेंट्स, आर्मी बैंड का और आर्मी की टुकड़ी का, इनको क्या करना है, इनको मार्च करना है सेम नंबर ऑफ कॉलम्स में। हम लोगों को मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम्स बताना है स्टूडेंट्स जिनमें ये दोनों मार्च कर सकेंगे। तो अगर हम लोग देखें स्टूडेंट्स, हम लोगों को दिया क्या गया है क्वेश्चन में, हम लोगों को दे दिया गया है कि हमारी जो आर्मी कंटीजेंट है और आर्मी का जो बैंड है, इनको जो है हम लोगों को इस तरीके से अरेंज करना है कि ये मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम्स में मार्च कर सकें। तो यहाँ से स्टूडेंट्स हम लोगों को क्या पता चल गया कि हम लोगों को इनको हाईएस्ट तरीके से अरेंज करना है। यहाँ से स्टूडेंट्स हम लोग समझ गए कि हम लोगों को क्या निकालना है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है 616 मेंबर्स का और 32 मेंबर्स का। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं students, to find the maximum number of columns we have to find the HCF of, हम लोगों को क्या करना है स्टूडेंट्स, HCF find करना है 616 और 32 मेंबर्स का। और यहाँ पे स्टूडेंट्स हम लोग जो है HCF को जो है यूक्लिड्स डिवीजन लेमा का यूज़ करके सॉल्व कर लेंगे। तो अगर हम लोग देखें तो सिंस 616 is greater than 32, तो हम लोग यहाँ पे स्टूडेंट्स यूक्लिड्स डिवीजन लेमा को अप्लाई कर सकते हैं। तो by using Euclid's division lemma, तो हम लोग डिवाइड करके देखते हैं स्टूडेंट्स। तो 32 को स्टूडेंट्स जब हम लोग 616 से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, 32 बन जा 32, तो 11 में से 2 जाएगा तो 9 बचेगा स्टूडेंट्स। और यहाँ पे हमारे पास 5 आ जाएगा तो 5 में से 3 जाएगा तो कितना बचेगा, 2 बचेगा। तो हम लोग के पास 29 आ जाएगा। हम लोग 6 को नीचे उतार लेंगे। तो 32 को स्टूडेंट्स हम लोगों को इस तरीके से मल्टीप्लाई करना है कि 296 आ जाए। तो हम लोग 32 को जो है स्टूडेंट्स 8 जा करके देखते हैं, तो 8 2 जा कितना होता है, 16 होता है, और 8 3 जा कितना होता है, 24 होता है। तो हमारे पास कितना आ जाएगा, 256। लेकिन हम लोग अगर और देखें स्टूडेंट्स तो कितना चाहिए हम लोगों को, 6 2 8, 5 3 8 और 2। तो ये हमारा कितना टाइम जा सकता है स्टूडेंट्स, हमारा 9 टाइम्स जा सकता है। तो 32 9 जा कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स, 288।
तो यहाँ पे हम लोगों को कितना बचा, 8 बचा। तो यहाँ से स्टूडेंट्स अगर हम लोग देखें तो हमारा रिमाइंडर अभी हम लोगों को 0 नहीं मिला है, तो इस कंडीशन में हमारा रिमाइंडर क्या हो जाएगा, डिवाइजर हो जाएगा, और जो हमारा फर्स्ट कंडीशन में डिवाइजर था ये हमारा क्या बन जाएगा, डिवाइडेंड बन जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट्स कि 616 इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, 32 into 19 plus of 8। Second step students हमारी क्या हो जाएगी, since 32 is greater than 8, तो यहाँ पे भी हम लोग जो है यूक्लिड्स डिवीजन लेमा का यूज़ कर सकते हैं स्टूडेंट्स। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, 8 4 जा 32। तो अब हमारा रिमाइंडर कितना आ गया स्टूडेंट्स, रिमाइंडर 0 आ गया। और हम लोगों को पता है कि जिस कंडीशन में हमारा रिमाइंडर 0 आ जाएगा तो हमारा जो डिवाइजर होगा वो क्या बन जाएगा, वही हमारा HCF होगा। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स हम लोग क्या लिख सकते हैं, 32 को 32 इक्वल्स टू 8 into 4 plus 0। यहाँ से हमारा HCF कितना आ जाएगा स्टूडेंट्स, 616 और 32 मेंबर्स का, that is equals to 8। तो मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉलम्स कितने होंगे students, maximum number of columns in which they march equals to हो जाएगा स्टूडेंट्स हमारा 8, और यही हमारा क्या होगा, आंसर। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स हम लोगों ने जो है NCERT की एक्सरसाइज 1.1 के क्वेश्चन नंबर 3 को डिस्कस कर लिया। अपने नेक्स्ट वीडियो में स्टूडेंट्स हम लोग जो है क्वेश्चन नंबर 4 को देखेंगे। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा और कमेंट करिएगा। Thanks.